एक जंगल में चींटियाँ और एक टिड्डा रहा करते थे। एक बार की बात है, जैसे ही पतझड़ का मौसम खत्म होने वाला था, चींटियों का एक परिवार भोजन, लकड़ी और सूखे पत्ते इकट्ठा करने में व्यस्त था। टिड्डा दूर से देख रहा था कि चींटियाँ अपने काम में बहुत ही व्यस्त नजर आ रही थी। वहीं वो पास में धूप सेक रहा था। उसके मन में एक विचार आया और वो टिड्डा वहाँ चला गया और उसने चींटियों से पूछा, इतने अच्छे दिन पर तुम ये क्या कर रही हो? इस पर एक चींटी ने जवाब दिया, हम ठंड के लिए तैयार हो रहे हैं, आपको भी कुछ खाना स्टोर करना चाहिए। चींटी की बात सुनकर टिड्डा हंसा और वहाँ से चला गया। वह सूरज और तितलियों के पीछे भागने लगा। जैसे जैसे दिन बीतते गए, चींटियाँ अपना काम करती रहीं, जबकि टिड्डे ने सुस्ती में ऐसे ही दिन बिताए। एक ठंडी सुबह टिड्डा सोकर उठा और जमीन बर्फ से ढकी हुई थी। वो भोजन की तलाश में उछल पड़ा और पर उसे पूरा दिन कुछ नहीं मिला। उसे भूखे पेट ही अपना दिन गुजारना पड़ा। अब उसे अपने गलती का एहसास हुआ और वो सोचने लगा कि चींटियाँ सही थीं। सीख। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि समय किसी का भी इंतजार नहीं करता है। हमें समय रहते ही उस समय में मौके का फायदा उठाना चाहिए। अपने भविष्य की तैयारी के लिए वर्तमान के समय से कोई सही समय नहीं है।